हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए दोस्तों, आज एक अक्टूबर को Railway Group D का कोई भी एग्ज़ाम नहीं हुआ है। ये वीडियो हुबली जोन वालों के लिए बनाया गया है। टोटल जितने शिफ्टों में अभी तक पेपर हुआ है ग्रुप डी का, सभी शिफ्टों में जीके साइंस करंट अफेयर के जिस लेवल के क्वेश्चंस आए हैं हूबहू उसी लेवल के क्वेश्चन करने वाले हैं इस वीडियो में। और दोस्तों, पेपर में ये छपने वाला प्रश्न है। जी हाँ, जिनका भी हुबली जोन वालों का एग्ज़ाम बाकी है, आपके शिफ्ट में डायरेक्ट इस वीडियो से क्वेश्चन आएगा। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा अगर आगे आपका ग्रुप डी का पेपर बाकी है तो। तो वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो के किसी भी पार्ट को स्किप मत करना, पूरा वीडियो लास्ट तक देखना। लाइक कर दें, शेयर कर दें और ग्रुप डी की रोज़ाना वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2022 तक नए रिपोर्ट के अनुसार कितने प्रतिशत ग्रामीण बच्चों का नामांकन सरकारी स्कूल में हुआ है? तो ये आपका दोस्तों देखिए जो ए एस ई आर की जो ग्रामीण रिपोर्ट है ना, इसमें नवंबर 2021 के अनुसार भारत में 2021 में 70.3 प्रतिशत बच्चों ने सरकारी स्कूलों में दाखिला लिया है, जो 2020 में पैंसठ पॉइंट आठ परसेंट था और 2018 में कितना था, चौंसठ पॉइंट तीन परसेंट, यानी कि बढ़ोतरी देखने को मिल रही है लगातार इसमें। तो आंसर हो जाएगा सत्तर दशमलव तीन प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, सी एस आई आर वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान जो परिषद है, जिज्ञासा कार्यक्रम के तहत बच्चों के लिए भारत की पहली वर्चुअल साइंस लैब किसने लॉन्च की है? तो इसे लॉन्च किया गया है माननीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। माननीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी इसके साथ में पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने मिलकर इसको लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन, एन के सिंह किस वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं? पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। बार बार इनसे क्वेश्चन आ रहा है और इनका कार्यकाल 2020 से 25 तक रहेगा। इससे पहले जो चौदहवें थे वो डॉक्टर why we Reddy थे। अगला क्वेश्चन है, खाद्यान्न आपूर्ति के लिए सरकार की सबसे बड़ी जो योजना है जिसे सितंबर 2022 तक बढ़ाया गया, उसका नाम क्या है? तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है। इसके तहत गरीबों को निःशुल्क राशन देने के लिए समयावधि को सितंबर सन 2022 तक बढ़ा दिया गया है और ये क्वेश्चन बार-बार पूछा जा रहा है आपसे। अगला क्वेश्चन, किस भारतीय खिलाड़ी ने अपना सौवां टेस्ट मैच मोहाली में मार्च 2022 में खेला? तो ये विराट कोहली ने खेला श्रीलंका देश के खिलाफ। अपना सौवां टेस्ट खेला था इन्होंने मोहाली स्टेडियम में मार्च 2022 में। अगला क्वेश्चन है, भारत ने वेस्टइंडीज़ के खिलाफ 6 फरवरी 2022 को कौन सा ओडीआई मैच खेला? अपना एक हज़ारवां ओडीआई मैच। और भारत ऐसा करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है, ध्यान रखिएगा, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है।
और किसके विरुद्ध खेला था? 6 फरवरी 2022 को भारत ने वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ खेला था और वेस्ट इंडीज़ को छः विकेटों से हराया भी था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने विकास इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण किस राज्य में किया है? तो ये तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में किया है। यह भारत के पहले मानव वाहक रॉकेट गगनयान मानव अंतरिक्ष मिशन को शक्ति प्रदान करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2022-23 में कितने करोड़ रुपए के बीच आय वाली सरकारी समितियों पर एफपीओ की तर्ज पर अधिभार को 12 परसेंट से घटाकर अब 7 परसेंट करने की घोषणा की गई है। तो ये दोस्तों एक से सात करोड़ रुपए के बीच आय वाली सहकारी समितियों पर किया गया है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शास्त्रीय नृत्य नहीं है? तो आपका बंगाली ऑप्शन में है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। छः, यहाँ पे नृत्य नहीं होगा, यहाँ पे भाषा है, ठीक है, मिसप्रिंट है, इसको सही कर लीजिएगा। और ये बार बार आ रहा है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपका अभी तक लगभग 50 से भी ज़्यादा शिफ्टों में रिपीट हो चुका है, ध्यान रखिएगा। जो टोटल शास्त्रीय आपकी जो भाषाएँ हैं वो छः हैं, 2004 से 14 तक हैं। सबसे पहले तमिल है, फिर संस्कृत, फिर कन्नड़, तेलुगु, मलयालम और आखिरी में ओडिया है। और इसमें बंगाली शामिल नहीं है, तो बंगाली हमारा करेक्ट हो जाएगा आंसर। और वैसे बंगाली दूसरी बोले जाने वाली सर्वाधिक भाषा है भारत की। अगला क्वेश्चन, यमुना नदी की सहायक जो जो है वो कौन सी नदी नहीं है, ये बताना है आपको। ऑप्शन दिए गए हैं चार ऑप्शन, तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। जो चेनाब है ना, ये यमुना की सहायक नदी नहीं है, चंबल है, सिंध है, हिंडन भी है। यमुना की सहायक सिंध हो जाएगा, टोंस, चंबल, हिंडन, बेतवा, कैन, ये सभी यमुना की सहायक नदियाँ हैं। अगला क्वेश्चन, मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगा, ये किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये अनुच्छेद पिचहत्तर के भाग तीन में वर्णित है। अगला क्वेश्चन है, भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील कौन सी है? तटीय पूछा है, ध्यान रखिएगा। भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील है चिल्का, जो कि उड़ीसा में है, एक लैगून झील है, ध्यान रखिएगा ये। अगला क्वेश्चन, वैसे भारत में सबसे बड़ी जो खारे पानी की झील है वो सांबर है। तटीय में चिल्का हो जाएगा, ओवरऑल अगर सबसे बात करें तो सांबर हो जाएगा, राजस्थान की है ये। और बीस सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ पिचहत्तर में इसकी शुरुआत की गई थी, 1975 में। अगला क्वेश्चन, राजकोषीय नीति कौन बनाता है? सरकार के द्वारा बनाई जाती है। भारत में राजकोषीय नीति जो है वो केंद्र सरकार का वित्त मंत्रालय निर्धारित करता है और मौद्रिक नीति को भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई बनाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मदर टेरेसा ने मिशनरीज ऑफ चैरिटी इसकी शुरुआत कब की थी? इनसे काफ़ी क्वेश्चन आए हैं मदर टेरेसा से, ध्यान रखिएगा। मिशनरीज ऑफ चैरिटी की शुरुआत इन्होंने अक्टूबर सात उन्नीस सौ पचास में किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय भौगोलिक क्षेत्र सिंधु से ब्रह्मपुत्र नदी तक लगभग 2500 किलोमीटर में फैला हुआ है? तो ये दोस्तों हिमालय पर्वत जो है ना, ये हिमालय पर्वत फैला हुआ है, तटीय मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, यहाँ पे आपका करेक्ट ये ऑप्शंस हैं जिसमें आपका हिमालय करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन में ये कहा गया है जो निशा गांधी डांस फेस्टिवल है ये कहाँ पे होता है? निशा गांधी डांस फेस्टिवल ये केरल का डांस फेस्टिवल है और बार बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सा पंचायती राज का अंग नहीं है? पंचायती राज से लगभग आपके 50 से ज़्यादा शिफ्टों में क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। ये दोस्तों आपको बता दूँ, जो पंचायती राज है व्यवस्था के जो अंग है उसमें ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद शामिल होता है। तो इसमें ग्राम निगम जो है वो शामिल नहीं होता, तो ग्राम निगम आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, गंगा नदी में प्रचुर मात्रा में कोलीफॉर्म बैक्टीरिया का मुख्य कारण क्या होता है? गंगा नदी में प्रचुर मात्रा में जो कोलीफॉर्म बैक्टीरिया का मुख्य कारण है वो होता है जली हुई लाशों का नदी में निस्तारण करना। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होगा आंसर आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी के भारतीय क्षेत्रों के प्रशासन को अधिक सक्षम और उत्तरदायित्वपूर्ण बनाने के लिए ब्रिटिश द्वारा कौन सा एक्ट लाया गया? तो इसके लिए ब्रिटिश ने पिट्स इंडिया एक्ट लेके आए थे 1784 में, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार ओम के दो प्रतिरोध को समांतर में जोड़ा गया है, पाँच वोल्ट की धारा उससे हम प्रवाहित कर रहे हैं, तो एम्पियर कितना होगा? सिंपल है, इन दोनों को पहले आप जोड़ लीजिए और उसके बाद आई बराबर वी अपॉन आर करके इसका आंसर मेरे को कमेंट में बताइए। अगला है कि चालक की लंबाई को नौ गुना कर दें तो प्रतिरोध क्या होगा? अब यहाँ पे देखिए आर जो होता है ना, ये प्रोपोर्शनल होता है डायरेक्ट आपके एल के, यानी कि लंबाई के, और ये व्युत्क्रमानुपाती होता है एरिया के। यहाँ पे हमने क्या किया, लंबाई को नौ गुना किया है तो आर भी आपका कितना हो जाएगा, नौ आर हो जाएगा, नौ गुना बढ़ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रासायनिक अभिक्रिया में जो अविलेय पदार्थ रह जाता है उसे क्या बोलेंगे? उसे हम अवक्षेप बोलेंगे। और इससे बार बार क्वेश्चन आ रहा है, कौन सा एंजाइम प्रोटीन का पाचन करता है? जो पेप्सिन होता है ये दोस्तों गैस्ट्रिक रस में पाया जाने वाला एक एंजाइम है जो प्रोटीन को पचाता है। अगला क्वेश्चन, कांच के निर्माण में किसका उपयोग होगा? तो इसके लिए हम वॉशिंग सोडा का यूज़ करेंगे। A G P plus N A C L बराबर A G Q plus N A N O three, इसमें पी और क्यू क्या है ये बताना है आपको। तो ऐसे क्वेश्चन ही आपके न्यूमेरिकल बेस, सॉरी न्यूमेरिकल बोल दिया मैंने, ऐसे क्वेश्चन ही आपके अभिक्रियाओं से आ रहे हैं। तो A G N O three plus N A C L क्या बनेगा, A G C L plus N A N O three बनेगा। और डायरेक्ट ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहे हैं। अवतल लेंस की वस्तु की दूरी 10 सेमी है, प्रतिबिंब की दूरी 30 सेमी है, आभासी छोटा है, आवर्धन क्या होगा, एम बराबर होता है वी बटा यू. अब सब कुछ आपके पास है तो आप आराम से कर लोगे इसको।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डायनेमो किस सिद्धांत पे काम करेगा? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करता है। विद्युत जनित डायनेमो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करता है। एल्कीन का सूत्र होता है C N H two N. Next question है, पौधों में जाइलम और फ्लोएम उत्तक संबंधित सही कथन कौन सा होगा? तो फ्लोएम में शर्करा की गति की दिशा द्विदिशा गामी होती है, जबकि जाइलम में जल ऊर्ध्वगामी दिशा में गति करता है। ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, सभी को इसका कमेंट में आंसर बताइएगा। देखते हैं ये क्वेश्चन आपको पता है या नहीं पता है। सभी को ये क्वेश्चन का आंसर कमेंट में करना है कि इन दोनों स्टेटमेंट में से, जाइलम फ्लोएम में से कौन सा स्टेटमेंट सही है और कौन सा गलत है। नेक्स्ट है कि अवतल दर्पण में यदि प्रतिबिंब वास्तविक उल्टा और छोटा बन रहा है तो बिंब की स्थिति क्या होगी? एफ और सी के मध्य में होगी। ठीक है, ये वीडियो आपने यहाँ तक देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो से डायरेक्ट आपके शिफ्ट में जरूर क्वेश्चन आएगा, इसलिए वीडियो को लाइक के साथ एंड कीजिएगा। और ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें।